नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics BADKISMAT PARI Sonali के परी लोक जाने की खबर सुनकर राजा तिमिर सेन मिहिर सेन के पास आए।
PART 2।
राजकुमार मिहिर सेन, मुझे यह सुनकर बहुत दुख हुआ कि बहू सोनाली तुम्हें व दीपाली को छोड़कर परी लोक चली गई है। उसने ऐसा करके तुम्हारे साथ बहुत अन्याय किया है। अन्याय उसने मेरे साथ नहीं, अपितु मैंने उसके साथ किया था पिताजी महाराज। मैं उसका दोषी हूँ। मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझा राजकुमार। तो सुनिए पिताजी महाराज, जिस चाव से मैंने सोनाली से विवाह किया था उस चाव से मैं उसका ध्यान नहीं रख पाया। राजकुमार, मेरी समझ में तो तुम्हारी बातें बिल्कुल नहीं आ रही हैं। आप नहीं समझे तो ही अच्छा है पिताजी महाराज। अच्छा, इन बातों को छोड़ो और मेरे साथ चलो। कहाँ पिताजी महाराज? मेरे साथ राजमहल में। और कहाँ? क्यों पिताजी महाराज? देखो मिहिर सेन, मैं मानता हूँ कि तुम्हारे साथ बड़ी दुखद घटना घटी है, पर इसका यह मतलब तो नहीं है कि तुम हर समय उस दुखद घटना के बारे में ही सोचते रहो। तुम जब तक इस महल में रहोगे तब तक सोनाली के बारे में ही सोचते रहोगे। इसलिए हमारी बात मानो और इसी समय हमारे महल में चलो। जैसा आपका आदेश पिताजी महाराज। मिहिर सेन दीपाली को साथ ले उसी समय राजा तिमिर सेन के साथ उनके महल में चला आया। कुछ दिन बीते। तिमिर सेन के महल में आकर भी मिहिर सेन गुमसुम सा अपने कक्ष में पड़ा रहता। इसका उसके स्वास्थ्य पर बहुत बुरा असर पड़ा। यह देख एक दिन तिमिर सेन ने उसे समझाया, राजकुमार क्यों इस प्रकार अपनी जवानी में घुन लगा रहे हो? जाने वाले क्या कभी लौटकर वापस आए हैं? पिताजी। राजकुमार, तुम्हारे सामने अभी पहाड़ सा जीवन पड़ा है, इस प्रकार उसे कैसे काटोगे? हमारा आदेश है कि तुम दूसरा विवाह कर लो। दूसरा विवाह? हाँ, दूसरा विवाह, तभी तुम सोनाली की यादों से मुक्ति पा सकोगे, अन्यथा नहीं। लेकिन पिताजी महाराज, मेरे मन में दूसरे विवाह की कोई उमंग नहीं है, न ही कोई अभिलाषा है। देखो राजकुमार, यदि तुम दूसरा विवाह नहीं करोगे तो तुम्हारे अंत के साथ ही हमारा वंश समाप्त हो जाएगा। तुम्हारे बाद कोई भी इस वंश का नाम लेवा नहीं रहेगा और हम नहीं चाहते कि ऐसा हो, इसलिए हमारा आदेश मानकर तुम्हें दूसरा विवाह तो करना ही होगा। ठीक है पिताजी महाराज, यदि ऐसी बात है तो मैं आपका आदेश नहीं टालूंगा। कुछ दिन बाद ही जैतपुर की राजकुमारी ज्योत्सना से मिहिर सेन का विवाह हो गया। दुल्हन बनकर ज्योत्सना जयदीप राज्य के राजमहल में आई। महारानी सुजाता ने उसकी आरती उतारी। तत्पश्चात दासियां उसे उसके कमरे में छोड़ गई। तभी दीपाली के साथ मिहिर सेन ने उसके कक्ष में प्रवेश किया।
राजकुमार मिहिर सेन के साथ ये लड़की कौन है? क्या यही इनकी लड़की दीपाली है? मिहिर सेन ने आगे बढ़कर उससे कहा, ज्योत्सना, लो अपनी बेटी दीपाली से मिलो। भ्रुकुटी टेढ़ी करके ज्योत्सना ने मिहिर सेन की ओर देखा। विवाह के पहले दिन ही बेटी का पुरस्कार देते हुए आपने कुछ तो सोचा होता राजकुमार, मेरी कोई बेटी बेटी नहीं है। यह क्या कह रही हो ज्योत्सना? जानती हो किससे बात कर रही हो? अपने पति से, और किससे? तो फिर कान खोलकर सुन लो, पति का हुक्म मानकर दीपाली से तुम्हें मातृवत स्नेह करना होगा, अन्यथा। अन्यथा का? ज्योत्सना, तुम तो बहुत वाचाल हो, ठहरो, तुम्हारी वाचालता का तुम्हें अभी मजा चखाता हूँ। अगले ही पल तड़ाक! आह! ज्योत्सना स्तब्ध सी रह गई। जब होश आया तो चिल्लाई, तुमने मुझे मारा राजकुमार, मुंह दिखाई में थप्पड़ दिया मुझे। मैं एक ना एक दिन इस थप्पड़ का बदला अवश्य लेकर रहूंगी। काश हम पिताजी महाराज की बातों में आकर तुमसे विवाह न करते तो कितना अच्छा होता। तुम जैसी बद दिमाग व बद जुबान स्त्री से पाला तो न पड़ता। मिहिर सेन दीपाली के साथ उसी समय ज्योत्सना के कक्ष से बाहर हो गया। अब ज्योत्सना को अपनी गलती का आभास हुआ। यह क्या किया तूने ज्योत्सना? विवाह के पहले दिन ही पति को नाराज कर बैठी, क्या यही तेरा धर्म था? उसका नारी मन उसे धिक्कारने लगा। तभी अनजाने में उसका हाथ अपने गाल पर चला गया और उसका नारी स्वाभिमान जाग उठा। उसने मुझे थप्पड़ मारा है, मैं इसका बदला अवश्य लूंगी। ऐसी चाल चलूंगी जिससे सांप भी मर जाएगा और लाठी भी न टूटेगी। सोचकर वह कुटिलता से मुस्कुरा उठी। अगले दिन वह मिहिर सेन के कक्ष में पहुंची। तुम, तुम यहाँ कैसे आई? ज्योत्सना ने कुछ नहीं कहा और दौड़कर उसके कदमों में गिर गई। नाथ, मुझे क्षमा कर दो, कल मुझसे बड़ी भूल हो गई थी। मैं अपने देवता जैसे पति का अपमान कर बैठी थी। कल अपनी फूल सी बेटी को मैं नफरत से देख रही थी। मुझे क्षमा कर दो नाथ, मुझे क्षमा कर दो, कहकर वह रोने लगी। उसका सार्थक अभिनय देखकर मिहिर सेन का दिल पिघल उठा। लगता है इसे अपनी गलती का भान हो गया है। ज्योत्सना, मुझे खुशी है कि तुमने अपनी गलती मान ली है। अब मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है। तो क्या आपने मुझे क्षमा कर दिया? हाँ ज्योत्सना। तो जल्दी से दीपाली बेटी को बुलाइए, मैं उसे छाती से लगाकर अपनी ममता की प्यास बुझाना चाहती हूँ। तब दासी को बुलाकर मिहिर सेन ने उसे आदेश दिया, जाओ दीपाली बेटी को यहाँ ले आओ। जो आज्ञा राजकुमार जी, कहकर दासी कक्ष से निकल गई। कुछ देर बाद ही दीपाली मिहिर सेन के कक्ष में थी। पिताजी, आपने मुझे बुलाया था? हाँ बेटी, यहाँ आओ, देखो नई माँ तुम्हें प्यार करना चाहती है। सुनकर दीपाली ने ज्योत्सना की ओर किसी भयभीत हिरनी की तरह देखा।
कल तो नई माँ मुझे नफरत की निगाहों से देख रही थी, आज कैसे प्यार करना चाहती है? दीपाली बेटी, डरो नहीं, मेरे पास आओ, मैं तुम्हारी माँ हूँ, आओ मेरे पास आओ। ज्योत्सना की बात सुनकर भी दीपाली आगे नहीं बढ़ी। तब मिहिर सेन ने दीपाली को इशारे से ज्योत्सना के पास जाने को कहा। पिता का आदेश पाकर भयभीत सी दीपाली ज्योत्सना के पास पहुंची। कैसी चांद सी प्यारी है मेरी बच्ची। ज्योत्सना ने झट से दीपाली का माथा चूम लिया। नई माँ के इस आकस्मिक प्यार को देखकर दीपाली हद पर रह गई। तत्पश्चात ज्योत्सना ने दीपाली को उठाकर छाती से लगा लिया। मेरी बेटी, मेरी बच्ची, आज से तुझे कभी माँ की कमी महसूस नहीं होगी। चलो अच्छा ही हुआ जो ज्योत्सना दीपाली से प्यार करने लगी, वरना कल तो मैं ज्योत्सना के तेवर देखकर डर ही गया था। धीरे धीरे इसी प्रकार दिन गुजरने लगे। ज्योत्सना दीपाली को दिखावे का प्यार करती थी और मन में उसके प्रति जलन का भाव रखती थी। एक दिन उसने मिहिर सेन से कहा, नाथ, मैं नीलवन में स्थित गौरी माँ के मंदिर के दर्शन करने जाना चाहती हूँ। गौरी माँ के दर्शन करने तुम्हें अवश्य जाना चाहिए ज्योत्सना। हम सैनिकों की टुकड़ी तुम्हारे साथ भेज देंगे। नहीं नाथ, मैं सैनिकों के साथ गौरी माँ के दर्शन करने नहीं जाऊंगी। तो फिर मैं केवल दीपाली बेटी को अपने साथ ले जाऊंगी। ओह, यह भी ठीक है, तुम दीपाली को लेकर गौरी माँ के दर्शन करने चली जाना। ज्योत्सना उसी दिन दीपाली को साथ ले नीलवन की ओर चल दी। आज मेरी योजना का पहला चरण पूरा होने जा रहा है। मिहिर सेन मेरी इस चाल से तिलमिला उठेगा। नीलवन में पहुंचकर, आओ बेटी, मैं तुम्हें गौरी माँ के दर्शन कराने ले चलूं। अच्छा माँ। तब दीपाली को साथ ले ज्योत्सना वन में चल दी। कुछ दूर जाने पर ज्योत्सना चौंकती हुई दीपाली से बोली, ओह दीपाली बेटी, गजब हो गया। क्या हुआ माँ? गौरी माँ के पूजन के लिए मैं जो फूलों की डलिया लेकर आई थी वह तो रथ में ही रखी रह गई। तो इसमें इतना परेशान होने की क्या बात है माँ, मैं यहीं खड़ी हूँ, आप जाकर फूलों की डलिया ले आओ। तुम ठीक कह रही हो बेटी। अच्छा तुम यहीं रुको, मैं अभी रथ में रखी फूलों की डलिया लेकर आती हूँ। जाओ माँ। दीपाली को वहां छोड़कर ज्योत्सना रथ की ओर लौट पड़ी। सब कुछ मेरी योजना अनुसार हो रहा है। मिहिर सेन को बिल्कुल भी शक नहीं होगा कि मैं जानबूझकर दीपाली को इस वन में छोड़ आई हूँ। यही सोचती ज्योत्सना रथ के पास जा पहुंची। फिर वह रथ में बैठी और रथ को तत्काल ही वन से बाहर की ओर हाँक दिया। इधर जब बहुत देर बाद भी ज्योत्सना फूलों की डलिया लेकर दीपाली के पास न पहुंची। पता नहीं माँ अभी तक वापस क्यों नहीं लौटी है। ज्योत्सना को कहाँ लौटना था, वह तो रथ को सरपट जयदीप राज्य की ओर दौड़ाए चली जा रही थी। चलो दीपाली का कांटा तो रास्ते से हटा। इधर दीपाली का बुरा हाल था। नई माँ कहाँ चली गई, अब तक वापस लौटकर क्यों नहीं आई? इस उजाड़ वन में मुझे बड़ा डर लग रहा है। दीपाली रोने लगी थी। उधर जब ज्योत्सना महल में पहुंची, क्या हुआ ज्योत्सना, तुम अकेली हो, दीपाली कहाँ गई? नाथ, कुछ न पूछो कि दीपाली पर क्या गुजरी। क्या हुआ दीपाली को?
नाथ, जब मैं गौरी माँ के दर्शन करके दीपाली के साथ वापस लौट रही थी तो एक शेर ने दीपाली पर आक्रमण कर दिया। उसने दीपाली को चीर फाड़ डाला। क्या क्या दीपाली मर गई? दीपाली की मौत का समाचार सुनकर मिहिर सेन के दिल पर बहुत गहरा आघात लगा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसकी यह दशा देखकर, नाथ धीरज रखो, दीपाली और हमारा साथ विधाता ने शायद इतना ही लिखा था। मुझे देखो, मैं माँ हूँ, मेरा दिल दीपाली की मौत से बुरी तरह रो रहा है, फिर भी आंसू पिए हुए हूँ। ज्योत्सना, धीरज रखने के अलावा अब हम कर भी क्या सकते हैं। इधर परी लोक में उदास थी सोनाली परी परी रानी अलकनंदा से कह रही थी, परी रानी, न जाने क्यों आज मेरा दिल बहुत बेचैन है, मेरा मन उड़ा उड़ा सा हो रहा है। क्यों ना हो, आखिर माँ जो हो, पृथ्वी पर तुम्हारी बेटी दीपाली पर संकट जो आया है। क्या पृथ्वी पर मेरी बेटी दीपाली संकट में है? हाँ सोनाली, इस समय तुम्हारी बेटी बियाबान जंगल में भटक रही है। सुनकर सोनाली परी रानी के सम्मुख गिड़गिड़ा उठी। परी रानी, क्या मैं पृथ्वी पर से अपनी बेटी दीपाली को परीलोक ला सकती हूँ? यह कैसे हो सकता है? दीपाली आदमी की बेटी है, वह परीलोक में कैसे आ सकती है? परी रानी, तब मुझे पृथ्वी पर जाने दो, मैं अपनी बच्ची को संकटों से बचाना चाहती हूँ। जानती हो सोनाली, तुम क्या कह रही हो? जानती हो, इस बार तुम पृथ्वी पर गई तो परीलोक के नियम के अनुसार फिर परीलोक में वापस नहीं आ सकोगी। परी रानी, मुझे अपनी पुत्री के अलावा और कुछ नहीं चाहिए। अपनी पुत्री के साथ मैं पृथ्वी लोक पर ही रह लूंगी। आप चाहे मेरे शरीर से पंख अलग कर दीजिए, मुझे साधारण स्त्री बना दीजिए, पर मुझे अपनी बेटी के पास जाने की आज्ञा दे दीजिए। सोनाली, मैं तुम्हारा मातृत्व देखकर बहुत खुश हुई हूँ। मैं तुम्हें स्वयं पृथ्वी पर तुम्हारी बेटी दीपाली के पास छोड़कर आऊंगी। परी रानी उसी समय सोनाली के साथ पृथ्वी लोक की ओर चल दी। वे दोनों जंगल में दीपाली के सामने उतरी। दीपाली ने जैसे ही सोनाली को देखा, माँ, मेरी माँ, तुम मुझे छोड़कर परीलोक क्यों चली गई थी? बेटी, अब मैं तुझे छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, तेरे पास ही रहूंगी। माँ बेटी दोनों खुशी से रोने लगी। सोनाली, यह सब दीपाली की सौतेली माँ की करतूत है। सौतेली माँ? तो क्या राजकुमार मिहिर सेन ने दूसरा विवाह कर लिया है? हाँ सोनाली, मिहिर सेन की नई पत्नी का नाम ज्योत्सना है। वह दीपाली से बहुत घृणा करती है। ज्योत्सना जानबूझकर दीपाली को इस जंगल में अकेली छोड़ गई थी ताकि जंगली जानवर दीपाली को खा जाएं। ओह, तो ज्योत्सना इतनी क्रूर है। तब परी रानी ने सोनाली से कहा, सोनाली, परी लोक के नियम के अनुसार अब तुम दोबारा परी लोक वापस नहीं जा सकती, इसलिए अपने पंख उतारकर मुझे दे दो। सोनाली ने तुरंत अपने पंख उतारे। लो परी रानी। पंख लेकर परी रानी परी लोक को उड़ गई। तभी घोड़ों की टापों से सारा जंगल गूंज उठा। कौन आ रहा है?
कुछ देर बाद एक घुड़सवार उनके सामने आकर खड़ा हो गया। वह घुड़सवार और कोई नहीं, राजकुमार मिहिर सेन था। वह उस जंगल में शिकार खेलने आया था। रानी सोनाली, तुम? दीपाली बेटी, तुम? नाथ, पिताजी? दीपाली दौड़कर मिहिर सेन के घोड़े के पास पहुंची। दीपाली बेटी, तुम जीवित हो? हाँ पिताजी। घोड़े से उतरकर मिहिर सेन ने दीपाली को गोद में उठा लिया। तब सोनाली ने मिहिर सेन से कहा, नाथ, तुम्हारी नई पत्नी ने तो दीपाली के मरने का पूरा इंतजाम कर दिया था। सोनाली, तुम ठीक कह रही हो। ज्योत्सना इसे जानबूझकर जंगल में मरने के लिए छोड़ गई थी, वरना वह मुझसे कभी यह न कहती कि इसे शेर चीर फाड़कर खा गया। ज्योत्सना इतनी क्रूर भी हो सकती है, हम नहीं जानते थे। हम उसको उसकी इस करने की सजा अवश्य देंगे। सोनाली, तुम परीलोक से वापस आ गई हो, यह देखकर मैं बहुत खुश हूँ। चलो अब अपने घर वापस चलो। घर? किसके घर? क्या घर ले जाकर तुम मुझे फिर सोने के पिंजरे में कैद कर देना चाहते हो नाथ? सोनाली, ऐसा ना कहो, मैं अपने किए पर पहले ही बहुत लज्जित हूँ। मैं वचन देता हूँ कि आज से मैं तुम्हारा व दीपाली का पूरा पूरा ख्याल रखूंगा। सारा समय शिकार खेलने में व्यतीत नहीं किया करूंगा। तब सोनाली उसके साथ जयदीप राज्य चलने को तैयार हो गई। मिहिर सेन सोनाली और दीपाली को लेकर अपने महल में पहुंचा। मिहिर सेन दीपाली और एक स्त्री के साथ आ रहा है। लगता है मेरा भांडा फूट गया है, अब मेरी खैर नहीं। इससे पहले कि मिहिर सेन मुझे कोई सजा दे, मुझे स्वयं आत्महत्या कर लेनी चाहिए। ज्योत्सना ने तुरंत अंगूठी में जड़ा हीरा चाट लिया। आह! हीरे को चाटते ही ज्योत्सना ने तड़प तड़प कर प्राण त्याग दिए। उसे अपनी करनी का फल मिल चुका था। तो यह थी manoj comics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।